Hello everyone, welcome to TITU Learning. आज हम जानेंगे कि प्लांट का जो वन ऑफ द पार्ट होता है फ्लावर एंड फ्रूट, वो किस किस तरीके के होते हैं, उनकी क्या स्पेशलिटी होती है और क्या फंक्शन होते हैं। तो सबसे पहले हम जानेंगे flowers के बारे में। तो आपने डिफरेंट टाइप ऑफ flowers तो देखे ही होंगे और आप ये भी देख पाते हैं कि ज़्यादातर प्लांट्स में flowers होते हैं और डिफरेंट डिफरेंट टाइप के होते हैं। और किसी भी प्लांट का जो सबसे ब्यूटीफुल और कलरफुल पार्ट होता है वो होता है फ्लावर। और जो flowers होते हैं डिफरेंट शेप्स में, साइजेस में और डिफरेंट कलर्स में आते हैं और इनकी एक अलग ही महक होती है, स्वीट स्मेल होती है, फ्रेगरेंस होती है और इनके कलर जो होते हैं बहुत ब्राइट होते हैं। तो इनके कलर ब्राइट होने का और इनकी बहुत अच्छी सी महक होने का रीज़न क्या है? ताकि ये बटरफ्लाइज को और इंसेक्ट्स को अट्रैक्ट कर सकें। और जब बटरफ्लाइज और इंसेक्ट्स इन पे आकर के बैठते हैं तो इनके जो पोलन्स होते हैं यानी कि जो पराग कण होते हैं वो उनके पैरों में चिपक जाते हैं। तो जब वो उड़ करके जाते हैं तो डिफरेंट डिफरेंट प्लेसेस पे वो उनको फैला देते हैं। तो उसकी वजह से flowers का यानी कि उस प्लांट का रिप्रोडक्शन होता है और उससे उनके सीड, fruits और ये सब कुछ कुछ प्लांट्स में फ्लावर्स से फ्रूट बनता है या फिर उससे seeds आते हैं। जैसे कि अमरूद है तो जो पहले उगेगा एक छोटा सा फ्लावर उगता है और फिर उससे वो फ्रूट बन जाता है। इसी तरीके से जो एप्पल होते हैं उनका भी एक फ्लावर होता है और फिर वो फ्रूट बन जाते हैं। और कुछ flowers ऐसे होते हैं जिनके पराग कण से उनके seeds बनते हैं और उन्हीं से उनका प्लांट फिर से उगता है। तो फ्लावर का क्या फंक्शन होता है, यानी कि क्यों होता है किसी भी प्लांट में एक फ्लावर? तो जैसे कि हमने जाना कि फ्लावर बहुत ब्यूटीफुल होता है, कलरफुल होता है, ब्राइट कलर के होते हैं और इनकी एक फ्रेगरेंस होती है, उसकी वजह से इंसेक्ट्स एंड बटरफ्लाई आती हैं और उस वजह से इनकी प्लांट का रिप्रोडक्शन होता है। तो flowers जो होते हैं रिप्रोडक्शन में हेल्प करते हैं। दूसरा क्या पर्पस होता है flowers का? flowers का दूसरा पर्पस होता है fruits बनाना। तो जैसे कि हमने बताया कि flowers जो हैं फ्रूट में कन्वर्ट हो जाते हैं। तीसरा पार्ट जो है, तीसरा फंक्शन जो है जो flowers होते हैं वो भी एक फूड की तरह खाए जाते हैं, जैसे कि कर्ली फ्लावर, वो जो है वो एक फ्लावर है, ब्रोकली वो भी एक फ्लावर है। तो ये जो होते हैं flowers, ये खाने के भी काम आते हैं। तो ये फंक्शन होता है flowers का। अब हम जानते हैं fruits के बारे में। हम सभी बहुत सारे fruits खाते हैं और हमने देखे भी हैं। तो ये जो फ्रूट होते हैं वो किससे बनते हैं? ये फ्लावर से बनते हैं, जैसे कि अभी हमने जाना था। और जब ये पक जाते हैं, यानी कि फ्लावर से एक फ्रूट बनता है, शुरुआत में वो कच्चा होता है और फिर जब वो पकने लगता है, जब वो स्वीट हो जाता है, फ्लैशी अच्छा पल्पी हो जाता है या जैसा भी उसका टाइप होता है, तो उस जब वो पक जाता है और खाने लायक हो जाता है तो उस फ्रूट को खाया जाता है। और जैसे कि flowers different different shape and sizes में होते हैं, इसी तरीके से जो fruits होते हैं वो भी डिफरेंट शेप, साइज़ और कलर्स में होते हैं। और आपने नोटिस किया होगा कि सभी fruits के अंदर seeds होते हैं, केवल स्ट्रॉबेरी ऐसी होता है जिसके बाहर की तरफ seeds होते हैं। तो सभी fruits में seeds होते हैं और इन seeds से उस पूरे प्लांट का रिप्रोडक्शन पॉसिबल है। जैसे कि आप सब जानते हैं कि जब सीड यानी कि बीज बोया जाता है तो उसी से पूरा प्लांट डेवलप होता है। और जो fruits होते हैं मैंगो, पीच, यानी कि कुछ fruits ऐसे होते हैं जिनके अंदर सिंगल सीड होता है, यानी कि एक ही सीड होता है। बट कुछ fruits होते हैं जिनके अंदर बहुत सारे seeds होते हैं, जैसे कि पपाया होता है, वाटरमेलन होता है, मस्क मेलन होता है। और वैसे ही कुछ ऐसे fruits होते हैं जिनके अंदर कोई सीड नहीं होता है, जैसे कि पाइनएप्पल। और अब जैसे कि हम flowers के बारे में जान चुके हैं, fruits के बारे में जान चुके हैं, अब हम जानेंगे seeds के बारे में। अभी हमने जाना कि सीड कहाँ पे मिलते हैं, किसी भी फ्रूट के अंदर होते हैं। और जिस तरीके से flowers, fruits different different shape sizes के होते हैं, इसी तरीके से seeds जो हैं वो भी different shape, size and colours के होते हैं। और कुछ seeds ऐसे होते हैं जिनको हम खाते हैं, यानी कि फूड की फॉर्म में हमारे लिए यूज़ में लेते हैं, जैसे कि गेहूँ हो गया, मक्का हो गई, चावल हो गए। तो वीट, कॉर्न, राइस, ग्राम, ये सब जो seeds होते हैं इनको हम खा सकते हैं। तो ऐसे seeds को जिनको हम खा सकते हैं उनको क्या कहते हैं? एडिएबल seeds, यानी कि खाने वाले seeds.
और इन seeds से नया पौधा भी बनता है और हर एक सीड जो है उसके अंदर एक प्लांट का बेबी होता है, यानी कि रीग्रोइंग पावर होती है। सीड जो है उसके अंदर बेबी प्लांट के लिए फूड को स्टोर करके रखता है ताकि जब उसको पानी, मिट्टी और हवा मिलती है तो वो रीग्रो हो जाता है। तो वाटर, एयर एंड सनलाइट, इससे एक सीड वापस एक नया प्लांट बना देता है। तो इस प्रोसेस को जो है एक सीड से बेबी प्लांट बनने का जो प्रोसेस होता है, न्यू प्लांट डेवलप होने का जो प्रोसेस होता है, उसको कहते हैं germination. तो आज के इस वीडियो में हमने जाना flowers के बारे में, fruits के बारे में एंड seeds के बारे में। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, इसे लाइक कीजिए और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। और अगले वीडियो में हम और बहुत सारी ढेर सारी जानकारी के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए बाय बाय।